सबसे पहले आप सभी को मेरा प्यार भरा नमस्कार। जैसा कि आप लोगों को पता ही है, मेरा नाम है सुमन और मैं हूँ पेशे से हिंदी और योगा टीचर। प्यारे बच्चों, उत्तराखंड के बच्चों को जो CUET entrance exam हो रहा है यूजी कोर्स के लिए, यानी कि बीए, बीकॉम, बीएससी इत्यादि के लिए, तो फॉर्म भरते समय उनको काफ़ी दिक्कतें हो रही है। स्पेशली जो कॉलम है, स्लॉट में क्या भरना है, डोमेन सब्जेक्ट क्या भरना है, Language क्या भरना है। कुछ बच्चों के तो ऐसे भी प्रश्न हैं कि भाई अगर हम सिंपल बीए कर रहे हैं और हमारे लिए तो बोला गया है कि जनरल टेस्ट देना है, तो क्या हमें डोमेन सब्जेक्ट भरने पड़ेंगे? अगर आपका भी कुछ ऐसा ही प्रश्न है बच्चों, तो आज का वीडियो है आपके लिए। आज के वीडियो में मैं यही पूरे डिटेल में एक्सप्लेन करूंगी कि आपने डोमेन भरना है या नहीं भरना है, Language कौन सी भरनी है और जनरल टेस्ट की क्या इंपॉर्टेंस है इस फॉर्म को भरते समय। बच्चों, मेरे एक सब्सक्राइबर हैं उत्तर प्रदेश से है, मेरा उनको नाम तो नहीं पता, लेकिन उनको क्यूरियस क्यूरियस करके उनके बहुत सारी क्वेरीज मेरे पास CUET exam को लेके आ रही हैं, तो उन्हीं की रिक्वेस्ट पे मैं ये वीडियो बना रही हूँ। उनका प्रश्न है कि मेरा ट्वेल्थ पीसीएम से है, लेकिन मैं बीए आर्ट से करना चाहता हूँ hnb garhwal university से, तो क्या मैं कर सकता हूँ? तो उत्तर है जी हाँ, आप किसी भी स्टेट से हैं और अगर आप hnb garhwal university Uttarakhand में एडमिशन लेना चाहते हैं तो CUET एक ऐसा एंट्रेंस एग्जाम है जिसके थ्रू आप ले सकते हैं। अब आपका जो दूसरी क्वेरी है कि आपका पीसीएम है और आर्ट्स में जा सकते हैं, तो बिल्कुल आप 101% जा सकते हैं और आप फॉर्म भर सकते हैं। दूसरा आपका क्वेश्चन है बच्चे का कि अगर मेरा ट्वेल्थ में आर्ट्स है तो क्या मैं साइंस में जा सकता हूँ या कॉमर्स इत्यादि में जा सकता हूँ? तो तब आप उस कंडीशन में नहीं जा सकते, आप साइंस कोर्स को नहीं ले सकते। ठीक है, तो बढ़ते हैं बच्चों और समझ लेते हैं कि आपने फॉर्म को भरते समय क्या-क्या विशेषकर ध्यान देना है। तो ये बच्चों, ये पीडीएफ मैंने उत्तराखंड की जो वेबसाइट है एचएनबी की, वहीं से डाउनलोड की है। इसका बुलेटिन करके नाम है, जब आप भी वेबसाइट को खोलेंगे तो वहां पे आपको मिलेगी। अब देखिए, अब आप सामने देख सकते हैं कि जो इस फॉर्म को भरने की सामान्य प्रक्रिया है वो वही है, वही कि आपको name, date of birth, father name, आपने एजुकेशनल क्वालिफिकेशन, आधार कार्ड वगैरह वगैरह भरना है। सबसे मुख्य चीज जो बच्चों को दिक्कत कर रही है वो ये कर रही है कि आपने किस तरीके से यूनिवर्सिटी को चूज करना है। तो देखो बच्चों, ये है आपका, इस तरीके से यहाँ पे अपने यूनिवर्सिटी चूज करनी है। और उदाहरण के लिए मान लीजिए मैं क्यूरियस वाले बच्चे का ही उदाहरण लेती हूँ, उन्होंने बीए आर्ट्स में करना है, तो उन्होंने क्या करना है कि सेलेक्ट प्रोग्राम नेम, तो यहाँ पे बीए सेलेक्ट कर लीजिए और उसे ऐड कर दीजिए। ठीक है, तो ये आपने अपनी यूनिवर्सिटी चूज कर दी और ये अपना प्रो-, प्रोग्राम आप क्या कर रहे हैं वो चूज कर लिया। उसी तरीके से सारे बच्चों ने भी अपने प्रोग्राम को चूज करना है। अब अगर आपके, आप इसके अलावा एचएनबी के अलावा भी कहीं और पे भी अपना ये बीए आर्ट्स का प्रोग्राम देख रहे हैं तो वो भी आप यहाँ पे चूज कर सकते हैं और ऐड कर सकते हैं, वो आपको नेक्स्ट पेज में बताया। अब आता है बच्चों के लिए ये इंपॉर्टेंट पॉइंट कि भाई अपने टेस्ट वगैरह मैं कैसे सेलेक्ट करूं। Select test paper, subject selection for first slot. तो ध्यान से सुन लीजिए बीए, बीकॉम और बीएससी वाले बच्चे प्लीज, जिनका भी जनरल टेस्ट हो रहा है वो ध्यान से सुन लीजिए।
देखिए Language अगर बोला जाएगा तो बिल्कुल आपने Language भरनी ही भरनी है। HNB में आपको पता ही है कि भाई CUET तो अब आ रहा है, लेकिन Language की अगर बात करूँ तो दो ही Language वहाँ पे चलती है, हिंदी और इंग्लिश। तो जिस भी भाषा में आप निपुण हैं आप उसे भर लीजिए, ठीक है, आप चूज कर लीजिए। हालांकि पेपर दोनों मोड में आएगा, इंग्लिश में भी आएगा और हिंदी में भी आएगा। डोमेन स्पेसिफिक सब्जेक्ट की बात, तो भाई डोमेन तो आपको भरने पड़ेंगे, है ना, कि आप डिप्लोमा कर रहे हो, यूजी कर रहे हो, पीजी कर रहे हो, किस प्रकार का इंटीग्रेटेड कोर्स कर रहे हो या कोई स्पेशलाइजेशन कोर्स कर रहे हो, जैसे बीएससी फॉरेस्ट्री, बीएससी एग्रीकल्चर, तो वो तो आपको यूनिवर्सिटी को बताना पड़ेगा। तो डोमेन में आपने क्या करना है, जिस भी स्ट्रीम में आप कर रहे हो ना, आप उसके सब्जेक्ट जो आप करना चाहते हो, जैसे आप सिंपल बीए भी करते हो ना, चलो CUET को भूल जाओ, पहले तक कैसे करते थे आप बीए कैसे भरते थे, या तो history, political, geography, economics subject होते थे ना, तो वही दो सब्जेक्ट आपने भरने। देखो उन्होंने केवल दो ही कॉलम दिए हैं, हालांकि एनटीए की गाइडलाइन कहती है कि आप छह सब्जेक्ट भर सकते हैं, तो बट आप छह को भूल जाइए, आप अपने दो सब्जेक्ट भरिए। और दो सब्जेक्ट को भरने के बाद आता है आपका सबसे इंपॉर्टेंट पॉइंट, इस पे ध्यान दीजिए बच्चों, ध्यान से सुनिए। Do you want to apply for general test section, general test section, तो इसको आपने करना है यस, इसको करना है आपने यस। जो भी बच्चे बीएससी, बीकॉम और बीए इत्यादि जो भी जनरल टेस्ट में आते हैं, इसका भी मैंने वीडियो बनाया कि कौन-कौन बच्चे जनरल टेस्ट देंगे और कौन-कौन से बच्चे स्पेशलाइजेशन टेस्ट देंगे। तो जो बच्चे जनरल टेस्ट में आएंगे वो यहाँ पे टिक करेंगे यस में। तो उसके बाद जैसे ही आप इसे यस करेंगे, यूनिवर्सिटी को आपका एप्लीकेशन फॉर्म जब सबमिट हो जाएगा, उनको पता लग जाएगा कि भाई ये बच्चा तो सिंपल बीए करने वाला है, तो इसके पास जो क्वेश्चन पेपर आएगा वो एनटीए वाला लेवल का नहीं आएगा, एक जनरल टेस्ट आएगा। तो जनरल टेस्ट का भी सिलेबस है, वो मैं आपको वीडियो शेयर कर दूंगी, उसका भी मैं बताऊंगी कि क्या-क्या आपने पढ़ना है, ठीक है। तो इसमें चार ही बातें इंपॉर्टेंट है बच्चों, ध्यान से सुन लीजिए। Language भर लीजिए अपनी इंग्लिश और हिंदी। सब्जेक्ट जो आपने करना है, बीएससी करना है तो फिजिक्स केमिस्ट्री भर लीजिए, जूलॉजी करनी, बॉटनी करनी है तो जूलॉजी बॉटनी केमिस्ट्री जो भरना है भर लीजिए, बीए वालों को भरना है तो हिस्ट्री पॉलिटिकल, आपके जो सब्जेक्ट आपके हैं उसे भर लीजिए, ठीक है। जनरल टेस्ट में यस कर लीजिए और बस आपका काम हो जाएगा, ठीक है। उसके अलावा कोई कंफ्यूज होने की जरूरत नहीं है बच्चों। उसके बाद आप अपना फॉर्म पूरे अच्छे तरीके से सबमिट कर दीजिए। जब आप अपनी ये इन्फॉर्मेशन दे देंगे तो आपको कोई घबराने की जरूरत नहीं है कि आपने slot 1 में पेपर देना है या सुबह देना है या शाम देना है, क्योंकि जैसे ही आप ये इन्फॉर्मेशन यूनिवर्सिटी को सबमिट कर देंगे, यूनिवर्सिटी उसी हिसाब से आपका एडमिट कार्ड देगी कि भाई ये बच्चा तो जनरल टेस्ट में आएगा, इसकी टाइमिंग ये है, ठीक है। तो बच्चों यही थी क्लियरेंस जो क्यूरियस जी की मेरे से थी। कविता जी एक मेरे स्टूडेंट है, वो बार-बार मुझसे पूछ रहे हैं कि मैम क्या मुझे इसमें भरना है, ठीक है। तो बच्चों बस यही था आज का वीडियो। उम्मीद करती हूँ मैंने आपके डाउट्स क्लियर कर दिए होंगे। अगर इस वीडियो को देखने के बाद भी अगर आपका डाउट्स है तो आप मुझे ज़रूर कमेंट करिए, मैं दोबारा आपके रिप्लाई करूंगी। और हाँ, सबसे इंपॉर्टेंट बात मैं ये बताना चाहती हूँ आपको कि ये जो मैंने आपको इन्फॉर्मेशन शेयर की है मेरी खुद की नहीं है, ये मैंने यूनिवर्सिटी के किसी बंदे से बात करके उनसे इन्फॉर्मेशन लेके ही आपको ये क्लियर किया, ठीक है। जब मैं बहुत क्लियर हो गई थी तभी मैं आपको क्लियर कर रही हूँ। तो आप चाहे किसी भी स्ट्रीम में करिए भाई, डोमेन तो आपको भरना पड़ेगा, Language आपको भरना पड़ेगा, परंतु जर्नल टेस्ट मेंशन करना ही पड़ेगा। बस ये है सौ बातों की एक बात, ठीक है। तो चलो बच्चों, बस वीडियो को देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। चैनल को लाइक शेयर सब्सक्राइब करिए और शेयर करिए। भाई देखो उत्तराखंड में पौड़ी इत्यादि कहाँ कहाँ कितने कैसे कैसे गांव रहते हैं, रिमोट एरिया रहते हैं, गांव में कैसे बच्चों को पता चलेगा। इन्होंने तो सब कुछ इंग्लिश में लिखा है, हिंदी बच्चों को आती है, इंग्लिश तो इतनी अच्छी होती नहीं, तो उनको आप ये वीडियो शेयर करिए ताकि उनको भी ये हेल्प मिल पाए, ठीक है। तो चलिए बच्चों नमस्ते, वीडियो को देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। मिलेंगे मेरे कुछ नए अच्छे इंटरेस्टिंग वीडियो के साथ, तब तक के लिए आप घर पे रहिए, स्वस्थ रहिए, मस्त रहिए, पढ़ते रहिए और आगे बढ़ते रहिए। जय हिंद, जय भारत, धन्यवाद। सत्यमेव जयते, धन्यवाद।